विधानसभा चुनाव में देश दुनिया की सारी बड़ी अपडेट के साथ सामने मौजूद दोस्तों चलेंगे। सबसे पहले सबसे बड़ी अपडेट आपको बताएंगे, समाजवाद और पंथ निरपेक्ष शब्द हटाने को लेकर कोर्ट ने जमकर फटकार लगाई है भाजपा सरकार को। बताएंगे और भी क्या कुछ कहा गया है दोस्तों। इसी के साथ में बहराइच के दंगे क्या भाजपा के नेताओं ने कराए हैं, बताएंगे। BJP के अपने ही पार्टी में फूट पड़ गई है दोस्तों, अपने ही एमएलए ने बहराइच के दंगे में अपने ही नेताओं को घसीटा है, बताएंगे क्या है पूरा मामला। इसी के साथ में मदरसा बंद करने के लिए गए थे भाजपा के लोग कोर्ट, लेकिन कोर्ट ने दिया करारा जवाब और उल्टे पैर वापस लौटे और जमकर फटकार लगाई गई है दोस्तों। इसी के साथ में उपराष्ट्रपति के बयान पर Congress पार्टी का चढ़ा गुस्सा, पार्टी ने दिया है करारा जवाब, बताएंगे ऐसा क्या कुछ कहा गया है दोस्तों। और झारखंड के अंदर टिकट बंटवारे के बाद आपसी कलेश खुलकर सामने आ गया है दोस्तों, एक के बाद एक ताबड़तोड़ कई सारे इस्तीफे हो गए हैं, बताएंगे कहां कहां पर किस किस ने इस्तीफा दिया और क्या उद्धव ठाकरे महाराष्ट्र के अंदर भारतीय जनता पार्टी के साथ फिर से मिल सकते हैं, बताएंगे इस तरीके की चर्चा क्यों चल रही है दोस्तों। एक एक करके चलेंगे सारी breaking news अपडेट की तरफ, लेकिन उससे पहले अगर आप भी मानते हैं कि देश समाजवाद और धर्मनिरपेक्ष है और भारत में सभी लोगों को एक साथ रहने का पूरा अधिकार है, तो इस वीडियो को लाइक करके लाल बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाकर कमेंट बॉक्स में होगा परिवर्तन महाराष्ट्र में लिखकर जरूर बताएगा। चलते हैं सबसे पहले सबसे बड़ी बिग breaking news अपडेट की तरफ, जहां पर दोस्तों सुप्रीम कोर्ट ने एक याचिका पर सुनवाई की है। आपको बता दें कि सुप्रीम कोर्ट ने टिप्पणी करते हुए एक वकील से पूछा कि क्या आप नहीं चाहते हैं कि भारत एक सेकुलर देश रहे। इस वकील ने याचिका दाखिल करते हुए समाजवाद और पंथ निरपेक्ष शब्द को हटाने की मांग की थी। सुनवाई के दौरान जस्टिस संजीव खन्ना ने वकील विष्णु शंकर जैन से पूछा कि क्या आप नहीं चाहते हैं कि इंडिया सेकुलर देश रहे। इन शब्दों को हटाने के लिए सुप्रीम कोर्ट में यह याचिका दायर की गई है, पहले इसका जवाब दीजिए, तो कोई भी जवाब देने लायक नहीं था वकील। दोस्तों कुल मिलाकर इस तरीके की बार बार याचिकाएं दाखिल करते हुए कहा जाता है कि धर्मनिरपेक्ष और समाजवाद शब्द का इस्तेमाल बाद में किया जाना शुरू हुआ है। उन्नीस सौ चौहत्तर पचहत्तर के आसपास जब संविधान में संशोधन किए गए तब ये दो शब्द जोड़े गए थे। सवाल यह है कि भारत का संविधान हमेशा से सेकुलर और समाजवादी विचार को मानने वाला संविधान है, तो फिर बार बार जाकर इन शब्दों को हटाने की मांग क्यों की जा रही है दोस्तों। कुल मिलाकर एक बड़ी साजिश का पूरा मामला है और कोर्ट की ओर से फटकार लगाई गई है। इससे पहले आप लोग को याद होगा जब लोकसभा के अंदर संविधान बांटा गया था तब संविधान में वो प्रस्तावना दी गई थी जिसमें समाजवाद और पंथ निरपेक्ष शब्द का इस्तेमाल नहीं किया गया था। उसी तरीके की मानसिकता वाला ये पूरा याचिका दाखिल किया गया था, लेकिन कोर्ट ने जोरदार फटकार लगाई है। साथ साथ उत्तर प्रदेश के बहराइच के चुनाव क्या होने वाले उपचुनाव को लेकर माहौल बनाने के लिए एक एक्सपेरिमेंट था दोस्तों। सवाल इसलिए खड़ा हुआ है क्योंकि अब भारतीय जनता पार्टी के लोगों ने ही अपने लोगों पर एफआईआर दर्ज करवा दी है। बहराइच के कांड के मामले को लेकर आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश के बहराइच में हुए दंगे में नया मोड़ सामने आया है। BJP के विधायक सुरवेश्वर सिंह ने जो आरोप लगाए हैं उससे सियासी गलियारों में खलबली मची हुई है। उन्होंने कहा कि बहराइच में जो दंगे हुए हैं उसको खुद BJP के नेताओं ने करवाया है। इस मामले में विधायक सुरवेश्वर सिंह ने घटना के पांच दिन के बाद आठ BJP के नेताओं के खिलाफ मुकदमा दर्ज करवाया है। दोस्तों BJP के विधायक ने पार्टी के नेताओं पर दंगा कराने का एफआईआर करवाया है और डीएम की मौजूदगी में बेटे की हत्या की कोशिश के आरोप लगाए गए हैं। भारतीय जनता पार्टी युवा मोर्चा के नगर अध्यक्ष अर्पित श्रीवास्तव समेत आठ लोगों पर एफआईआर दर्ज की गई है। दंगा, पथराव एवं जान से मारने के गंभीर धाराओं में मुकदमा दर्ज किया गया है। दोस्तों, तेरह अक्टूबर को बहराइच के महसी में दुर्गा प्रतिमा विसर्जन जुलूस के दौरान बवाल हो गया था। विशेष समुदाय के लोगों पर आरोप भाजपा के लोग लगाते हुए कह रहे थे कि पथराव किया गया है, फायरिंग की गई है। हालांकि अब जब खुलकर मामला सामने आ गया और BJP के विधायक ने बता दिया है कि भारतीय जनता पार्टी के लोगों ने ही दंगा फैलाया था, तो अब स्पष्ट हो गया है दोस्तों कि उपचुनाव के फायदे के लिए जानबूझकर ये दंगे की आग लगाई गई थी। अगर आप भी मानते हैं कि अब भाजपा के नेता ने ही खुलकर बता दिया है तो फिर देश के मीडिया वालों को भी उसी तरीके से डिबेट करना चाहिए जैसे पहले करते थे। और जो मुस्लिम लोग रह रहे हैं उनके घर पर जो इलीगल घर होने के नोटिस लगाए गए हैं दोस्तों, बुलडोजर की कार्रवाई की धमकी दी जा रही है, उसे तत्काल प्रभाव से रोका जाना चाहिए और दंगे करने वाले भाजपा के नेताओं को जेल के सलाखों के पीछे भेजा जाना चाहिए। आपकी जो भी राय हो लिखकर जरूर बताएगा और ज्यादा से ज्यादा वीडियो को शेयर कीजिएगा दोस्तों। पल पल की सारी बड़ी अपडेट सब तक पहुंचनी चाहिए। साथ साथ सुप्रीम कोर्ट ने मदरसों को लेकर दो बड़े फैसले दिए हैं दोस्तों। केंद्र और राज्य सरकारों के सरकारी मदरसे को बंद करने के फैसले पर रोक लगा दी गई है। राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग यानी एनसीपीसीआर जो भारतीय जनता पार्टी के अंतर्गत आती है, उनकी सरकार के अंतर्गत आता है, उनकी ओर से सभी राज्यों को लेटर लिखते हुए एक्शन लेने के लिए कहा गया था और मदरसों को मिलने वाले फंड पर रोक लगाने की मांग की गई थी दोस्तों। और दूसरा निर्णय कोर्ट ने लिया है कि कोर्ट ने उत्तर प्रदेश त्रिपुरा सरकार के आदेश पर भी रोक लगा दी है, जिसमें मदरसे में पढ़ने वाले स्टूडेंट को सरकारी स्कूल में ट्रांसफर करने का फैसला लिया गया था। चीफ जस्टिस डीवाई चंद्रचूड़ समेत अन्य बड़े लोग मौजूद रहे। उलेमाए हिंद की ओर से ये याचिका दाखिल की गई है दोस्तों। बेंच ने केंद्र सरकार, एनसीपीसीआर और सभी राज्यों को नोटिस जारी करते हुए चार सप्ताह के अंदर जवाब देने के लिए कहा है। आपको बता दें कि बाल आयोग की तीन सिफारिश थी, इन्हें खारिज कर दिया गया है दोस्तों। एनसीपीसीआर की ओर से फंड बंद करने और मदरसा बंद करने की बातें चल रही थी। अब देखते हैं कोर्ट के आदेश के बाद क्या जवाब सामने आता है दोस्तों, और क्या कोर्ट की ओर से उन लोगों के खिलाफ भी कार्रवाई की जाएगी जो लोग मदरसे को लेकर अफवाह फैला रहे थे। कुल मिलाकर दोस्तों मदरसा बंद करने की भाजपा सरकार की साजिश एक बार फिर से फेल हो गई है। सुप्रीम कोर्ट की ओर से नोटिस थमाते हुए सवाल पूछ लिया गया है। साथ साथ Congress पार्टी ने उपराष्ट्रपति के बयान पर कहा है कि विदेश जाना छात्रों के लिए नई बीमारी नहीं है, बल्कि बीमार शिक्षा व्यवस्था की प्रणाली है। दरअसल दोस्तों Congress पार्टी के नेता जयराम रमेश ने उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ के टिप्पणी को लेकर कटाक्ष किया है। जगदीप धनखड़ ने कहा था कि विदेश जाने वाले छात्र लगातार बढ़ते चले जा रहे हैं, ये नई बीमारी देश के अंदर बन गई है। जयराम रमेश ने यह कहा कि ये कोई बीमारी नहीं है, बीमार शिक्षा प्रणाली के कारण लोग भारत छोड़कर विदेश में पढ़ने के लिए जाते हैं, जो राजनीतिक हस्तक्षेप से और ज्यादा खराब होती चली जा रही है। दरअसल दोस्तों जेएनयू जैसी प्रीमियम इंस्टीट्यूट जहां पर सबसे ज्यादा प्रीमियम लोग पहुंचते हैं, खासकर जो पढ़ाई लिखाई में प्रीमियम लोग होते हैं, पढ़ने वाले बच्चे होते हैं, लेकिन जेएनयू को लेकर आप लोग जानते हैं कि किस तरीके का माहौल देश के अंदर बनाया जाता है दोस्तों। और जेएनयू के छात्रों को लेकर गंभीर सवाल खड़े किए जाते हैं, जबकि जेएनयू के सबसे ज्यादा हाईली एजुकेटेड छात्र होते हैं। अगर ऐसे इंस्टीट्यूट देश के अंदर नहीं बचेंगे तो फिर लोग विदेश में पढ़ने के लिए जाएंगे ही, और विदेश में पढ़ने के लिए जाने वाले लोगों को जगदीप धनखड़ यानी उपराष्ट्रपति कह रहे हैं कि नई बीमारी ये बन गई है। यानी आप समझ सकते हैं दोस्तों कि एक और देश के अंदर स्वास्थ्य और शिक्षा की व्यवस्था पूरी तरीके से बदहाल है और दूसरी ओर लोग जो फैसला ले रहे हैं उसे नई बीमारी बताया जा रहा है। इस पर निशाना साधते हुए जयराम रमेश ने कहा कि माननीय उपराष्ट्रपति ने दुख जताया है कि विदेश जाने वाले छात्रों के लिए एक नई बीमारी बन गई है। जयराम रमेश ने कहा कि वास्तव में यह एक पुरानी बीमारी है जो कई दशक से छात्रों को प्रभावित कर रही है। उन्नीस में इस वायरस से मैं भी संक्रमित हुआ था, लेकिन वापस लौट कर आ गया। उन्होंने और भी कई निशाने साधे हैं। आपकी क्या राय है दोस्तों, लिखकर जरूर बताएगा। साथ साथ झारखंड के अंदर जब भारतीय जनता पार्टी ने टिकटों का ऐलान किया है तो विरोध होना भी पूरी तरीके से तय है। दोस्तों आपको बता दें कि एक के बाद एक कई सारे इस्तीफे देने की खबर सामने आ रही है। झारखंड के अंदर महेशपुर विधानसभा क्षेत्र से भारतीय जनता पार्टी के पूर्व विधायक मिस्त्री सोरेन ने BJP से इस्तीफा दे दिया है। उन्होंने भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी को लेटर लिखते हुए प्राथमिक सदस्यता से इस्तीफा देने की बातें कही है। आप लोग देख सकते हैं। इसी के साथ में BJP के एक और पूर्व मंत्री सदानंद झा ने भाजपा से इस्तीफा दे दिया है। दोस्तों उन्होंने कहा कि चार बार पार्टी बदलने वाले व्यक्ति को टिकट दिया गया है और हमारा टिकट काट दिया गया है। इसी के साथ में उद्धव ठाकरे का प्लान बी भी क्या तैयार है। दरअसल दोस्तों महाराष्ट्र को लेकर एक थ्योरी चल रही है। महाराष्ट्र में महाविकास आघाड़ी गठबंधन सीट शेयरिंग को लेकर जंग छिड़ी हुई है। सूत्रों ने बताया है कि उद्धव ठाकरे सीट शेयरिंग को लेकर Congress पार्टी से नाराज है और प्लान बी पर भी काम चल रहा है। उद्धव ठाकरे की पार्टी शिवसेना यूबीटी की तैयारी सभी दो सौ अट्ठासी सीटों पर है, यानी महाविकास आघाड़ी गठबंधन सीट शेयरिंग के लेकर जो बातचीत चल रही है, अगर ऐसा नहीं हो पाता है, बातचीत तय नहीं हो पाती तो फिर BJP के साथ भी उद्धव ठाकरे जा सकते हैं, ये दावा किया जा रहा है। सूत्रों ने बताया है कि उन्होंने देवेंद्र फडणवीस से मुलाकात की है, लेकिन ये केवल सूत्र है, मीडिया के सूत्र है। Congress के सूत्रों ने कहा है कि जिस तरीके से शिवसेना यूबीटी दबाव की राजनीति कर रही है, उसे देखते हुए सीटों का आवंटन करने में देरी हो रहा है। आपको बता दें कि शिवसेना ऐसी सीटें मांग रही है जहां पर मुस्लिम वोटर बड़ी संख्या में है और जहां Congress पार्टी का उम्मीदवार सौ परसेंट चुनकर आ सकते हैं। कुल मिलाकर दोस्तों कई तरीके की थ्योरियां चल रही है, लेकिन पार्टी के बड़े नेता इस बात से बिल्कुल इंकार कर रहे हैं। दोस्तों महाराष्ट्र assembly election को लेकर संजय राउत ने भी टिप्पणी करते हुए कहा है कि महाविकास अघाड़ी गठबंधन के सीट शेयरिंग का फॉर्मूला तैयार होने जा रहा है, जल्द फाइनलाइज हो जाएगा। और उन्होंने कहा है कि Congress पार्टी की ओर से कोई देरी नहीं की जा रही है, यानी Congress पार्टी की ओर से प्रोसेस आराम से चल रही है और जल्द ऐलान कर दिया जाएगा। यानी ये जो थ्योरियां फैलाई जा रही है कि Congress पार्टी और महाविकास अघाड़ी गठबंधन के शिवसेना यूबीटी के बीच में आपस में विवाद चल रहा है, वो पूरी तरीके से गलत है। संजय राउत ने इस बात का स्पष्टीकरण दे दिया है। साथ साथ उड़ीसा के राज्यपाल और भारतीय जनता पार्टी के झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास रांची पहुंच रहे हैं। दोस्तों सवाल यह है कि संवैधानिक पद पर बैठने वाला व्यक्ति क्यों अचानक से झारखंड के दौरे पर आ रहा है? क्या रघुवर दास को जानबूझकर झारखंड के दौरे पर बुलाया जा रहा है ताकि चुनाव को प्रभावित किया जा, जा सके? आपकी क्या राय है, लिखकर जरूर बताएगा। दोस्तों चलते हैं एक और बड़ी अपडेट की तरफ, जहां पर कुमकुम देवी लोकहित अधिकार पार्टी में शामिल हो गई है। चर्चा थी कि भारतीय जनता पार्टी उन्हें बरकटा से अपना उम्मीदवार बनाएगी। BJP ने अमित यादव को उम्मीदवार बनाया और वो नाराज होकर पार्टी से बाहर चली गई है। कुमकुम देवी बरकटा से लोकहित पार्टी के उम्मीदवार के तौर पर मैदान में उतरने जा रही है। अच्छे खासे सीटों पर इस पार्टी का प्रभाव है। अगर दस बारह पंद्रह हजार वोट भी काटेंगे तो वो BJP का ही नुकसान करेंगे। साथ साथ दोस्तों योगेंद्र यादव का महाराष्ट्र में अपमान हुआ है। आपको बता दें कि योगेंद्र यादव को कई सारे लोगों ने घेर कर परेशान करने की कोशिश की है और धक्का मुक्की भी की गई है। दोस्तों इस पर कई सारी प्रतिक्रिया सामने आई है। लोगों ने कहा कि योगेंद्र यादव एक बहुत बहादुर व्यक्ति है, बात उन पर हुए हमले की निंदा की नहीं है। कोई आपसे अलग बात बोल रहा है तो आप इस तरह से हमला करेंगे क्या, ये सवाल है। सैकड़ों की भीड़ है, योगेंद्र यादव हमलावरों से नहीं डर रहे हैं। दो हज़ार पंद्रह के बाद योगेंद्र यादव अपना कंफर्ट जोन छोड़कर लगातार भारत के गांव-गांव में घूम रहे हैं। योगेंद्र यादव ने आंदोलनों को कई बार मजबूत किया है और किसानों नौजवानों की लड़ाई लड़ते रहे हैं। इस तरीके से उनके ऊपर हमला किया जाना काफी दुर्भाग्यपूर्ण है। अगर आप भी मानते हैं दोस्तों कि योगेंद्र यादव एक इंटेलेक्ट व्यक्ति है, यानी पढ़े लिखे व्यक्ति है, अगर उनसे किसी को कोई दिक्कत है तो वो उनसे बहस कर सकते हैं। इस तरीके से धक्का मुक्की करना और उनको परेशान करना साफ तौर पर एक गुंडागर्दी की निशानी है। आपकी क्या राय है लिखकर जरूर बताएगा। साथ साथ दोस्तों भारतीय जनता पार्टी के द्वारा विधानसभा चुनाव को लेकर निन्यानवे सीटों पर उम्मीदवारों का ऐलान किया गया है। BJP के नेता गणेश नाइक को ऐरोली सीट से टिकट दिया गया है, जबकि उनके बेटे संदीप नाइक को बेलापुर से टिकट चाहिए था, लेकिन यह सीट मौजूदा विधायक मंदा मात्रे की है। अब यह देखना दिलचस्प होगा कि संदीप नाइक इसके बाद क्या रुख अपनाते हैं। डोंबिवली में भारतीय जनता पार्टी के मौजूदा मंत्री रविंद्र चौहान को टिकट दिया गया है, जबकि स्थानीय नेता दीपेश मात्रे जो पहले शिंदे गुट में थे अब शिवसेना यूबीटी में शामिल हो गए हैं। भारतीय जनता पार्टी ने जेल में बंद विधायक गणपत गायकवाड़ की पत्नी को भी मैदान में उतारा है दोस्तों। और एक पुलिस स्टेशन में शिंदे गुट के पदाधिकारी पर गोली चलाने का यह मामला था, तो ऐसे में भारतीय जनता पार्टी और एकनाथ शिंदे के पार्टी के बीच विवाद देखने को मिल रहा है दोस्तों। आपको बता दें कि BJP ने पांच ऐसी सीटों पर उम्मीदवार खड़े किए हैं जो दो हज़ार उन्नीस में शिवसेना लड़ी थी और शिवसेना हार गई थी। शिवसेना शिंदे गुट के एक पदाधिकारी ने कहा है कि इस सीट बंटवारे को भारतीय जनता पार्टी द्वारा उनकी राजनीतिक जमीन पर कब्जा करने के रूप में देखा जा सकता है। जो पांच सीटें जहां पर शिवसेना अब तक चुनाव लड़ती आई है वहां पर BJP ने अपना कैंडिडेट घोषित कर दिया है। अगर आप भी मानते हैं कि एकनाथ शिंदे का अपमान किया जा रहा है और उनकी पार्टी को कमजोर करने का प्रयास किया जा रहा है, ये साफ तौर पर भारतीय जनता पार्टी के अहंकार को दिखाता है। तो अपनी राय जरूर लिखकर बताएगा दोस्तों, क्या प्रतिक्रिया देनी चाहिए एकनाथ शिंदे को, यह भी जरूर लिखेगा। साथ साथ दिल्ली में लद्दाख भवन में जलवायु कार्यकर्ता सोनम वांगचुक और उनके समर्थकों की ओर से रविवार को पंद्रहवें दिन लगातार उनका अनशन जारी रहा। सोलहवें दिन बीते दिन और आज उनका सत्रहवां दिन है। मौन व्रत उन्होंने रखा हुआ है। उन्हें एकत्र होने की अनुमति नहीं दी गई थी। दिल्ली पुलिस ने उन्हें हिरासत में ले लिया था। दिल्ली पुलिस ने लद्दाख भवन के चारों ओर बड़े पैमाने पर अवरोधक लगाए हुए थे, जहां पर वांगचुक अनिश्चितकालीन अनशन पर बैठे हुए हैं। आपको बता दें कि वांगचुक लगातार सिक्स्थ शेड्यूल की मांग कर रहे हैं दोस्तों, लेकिन उनके आंदोलन पर कोई ध्यान नहीं दिया जा रहा है। उन्होंने पहले अनशन किया, फिर अब मौन व्रत कर रहे हैं। आपकी जो भी राय हो लिखकर जो बताएगा। साथ साथ संजय राउत बोले, कहा महाविकास अघाड़ी गठबंधन में दो सौ दस सीटों पर सहमति बन गई है। Congress पार्टी के नेता ने कहा कि कुछ सीटों पर उद्धव ठाकरे गुट के साथ विवाद चल रहा है, सात सीटों पर अनबन है, लेकिन जल्द सॉल्व कर लिया जाएगा। संजय राउत ने यह बयान उस वक्त दिया है जब महाविकास अघाड़ी गठबंधन में आपसी फूट को लेकर मीडिया में दावे किए जा रहे हैं। महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव को लेकर लीडर ऑफ ओपोजिशन और Congress पार्टी के नेता विजय वडेट्टीवार ने कहा कि महाविकास अघाड़ी गठबंधन में सत्रह सीटों पर चर्चा बाकी है। हमारा कुछ सीटों पर ठाकरे गुट के साथ विवाद चल रहा है। गठबंधन में तीन पार्टियां हैं, तीनों दलों के बीच में सीट शेयरिंग में समय लगता है। नाना पटोले ने यह जानकारी मीडिया में बात करते हुए दी है। दोस्तों शिवसेना यूबीटी ने भारतीय जनता पार्टी से किनारा करते हुए अकेले चुनाव लड़ने का पहले ऐलान किया, उसके बाद गठबंधन के सहयोगी बन गए और अब गठबंधन के साथ चुनाव लड़ेंगे, बात सौ परसेंट तय हो गई है। दोस्तों कर्नाटका के अंदर हाईकोर्ट से निलंबित जनता दल एस के नेता प्रज्वल रेवन्ना को झटका लगा है। रेप और यौन उत्पीड़न के मामले के आरोपी प्रज्वल रेवन्ना की जमानत याचिका को खारिज कर दिया गया है। दोस्तों इस मामले में सुनवाई कर रही जस्टिस नाग प्रसन्ना की अदालत ने एक महीना पहले इस मामले में अपना फैसला सुरक्षित रख लिया था और अब स्पष्ट कर दिया गया है कि कोई जमानत नहीं दी जाएगी। इतना बड़ा मामला है दोस्तों कि जमानत देना तो दूर की बात, ऐसे नेताओं को जल्द से जल्द सलाखों के पीछे और वो भी परमानेंट भेजना चाहिए मिनिमम। लेकिन रेवन्ना के चाचा modi सरकार के मंत्री हैं, शायद यही बड़ा कारण है कि बार बार याचिकाएं दाखिल की जा रही है और जेल से बाहर निकालने के प्रयास किए जा रहे हैं। साथ साथ केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह आज गुजरात के दौरे पर रहेंगे। अपने जन्मदिन के अवसर पर कई सारे कार्यक्रम में शामिल होंगे। अमित शाह का गुजरात के अहमदाबाद में दौरा होने वाला है। दोस्तों, इस पर आपकी जो भी राय हो लिखकर जुटा साथ साथ उत्तर प्रदेश के अंदर नौ सीटों पर होने जा रहे उपचुनाव से Congress पार्टी ने फ़िलहाल किनारा कर लिया है। Samajwadi Party ने गठबंधन के तहत Congress पार्टी को गाजियाबाद और खैर विधानसभा क्षेत्र के उपचुनाव में लड़ने का मौका दिया गया है। दो सीटों पर चुनाव लड़ने का मौका दिया गया है। Congress पार्टी गाजियाबाद और खैर के बजाय सीसामऊ, फूलपुर और मांझवा की सीट की दावेदारी कर रही थी। इन सीटों पर Samajwadi Party से बात न बनने के बाद Congress पार्टी ने दबाव बढ़ा दिया है। पार्टी ने कह दिया है कि अगर उसे सम्मानजनक सीटें नहीं दी गई तो फिर वो चुनाव नहीं लड़ेंगे। दरअसल दोस्तों, Congress पार्टी के अनुसार गाजियाबाद और खैर विधानसभा सीटों को लेकर अभी कोई बातचीत नहीं हुई है। आपको बता दें कि ये दो विधानसभा की ऐसी सीटें हैं जहाँ पर Samajwadi Party के लिए चुनाव जीतना काफ़ी डिफ़िकल्ट है और Congress पार्टी भी कई बार चुनाव लड़ी है। हालाँकि उनको सफलता इन सीटों पर नहीं मिल पाई। गाजियाबाद में तो पूरा शहरी इलाका है तो यहाँ पर Congress पार्टी के लिए जीत की संभावनाएँ काफ़ी कम रहती है और अगर Congress पार्टी को अवध क्षेत्र की सीट मिलती है तो उनके जीतने की संभावनाएँ और ज़्यादा बढ़ जाती है प्रयागराज के आसपास की सीट। इसीलिए Congress पार्टी अवध और सेंट्रल उत्तर प्रदेश की सीटों की डिमांड कर रही है। साथ साथ दोस्तों, जैसे जैसे सर्दी का मौसम आता जा रहा है, वैसे दिल्ली सरकार प्रदूषण को लेकर, हवा की गुणवत्ता को लेकर लगातार मैदान में उतरी हुई है। आम आदमी पार्टी सरकार की ओर से कोशिश की जा रही है कि ज़्यादा से ज़्यादा हवा स्वच्छ रहे। दिल्ली में पॉल्यूशन एक बड़ा मामला रहता है और ऐसे में दिल्ली सरकार के सारे मंत्री मैदान में उतरे हुए हैं। लोगों से बातचीत की जा रही है। दोस्तों, कई सारे गाड़ियों की एंट्री पर रोक लगा दी गई है। कई सारे इंडस्ट्रियल प्रोजेक्ट को रोक दिया गया है और पराली को लेकर भी कई एक्शन लिए जा रहे हैं। सवाल यह है कि क्या इस बार दिल्ली के लोगों को सही से सांस लेने का मौका फिर से मिलेगा या नहीं मिलेगा? साथ साथ उत्तर प्रदेश के उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य कहते हैं कि मैंने पहले भी कहा है और फिर कह रहा हूँ, Akhilesh yadav सभी गुंडों, अपराधियों, माफिया, भू माफिया, शराब माफिया, नकल माफिया, भर्ती माफियाओं के नेता हैं। BJP के नेता के इस बयान पर आप क्या प्रतिक्रिया देना चाहते हैं दोस्तों, लिखकर जो है, क्योंकि केशव प्रसाद मौर्य Samajwadi Party को लेकर जब भी ऐसी उल्टी बातें करते हैं, Samajwadi Party अपने हिसाब से करारा जवाब दे देती है, उसके बाद चुप्पी साध लेते हैं। साथ साथ BJP के निन्यानवे सीटों पर प्रत्याशियों की घोषणा के बाद शिंदे और अजित पवार नाराज़ बताए जा रहे हैं। अभी तक महायुति गठबंधन में सीट बंटवारे का ऐलान नहीं हुआ है दोस्तों, और आपको मीडिया में काफ़ी कम रिपोर्ट दिखाई देंगी कि भारतीय जनता पार्टी महायुति गठबंधन में आपस में फूट है, क्योंकि पूरी तरीके से मैनेजमेंट से काम चल रहा है दोस्तों। Congress पार्टी और इंडिया गठबंधन में फूट दिखाने के लिए मीडिया वाले पूरी तरीके से तैयार बैठे हैं, लेकिन महायुति को लेकर एक भी बार चर्चा तक नहीं की जा रही है। आपकी जो भी राय हो लिखकर जुटाएगा। साथ साथ Congress पार्टी और उनके सहयोगियों के बीच में सीटों का बंटवारे का ऐलान कब किया जाएगा, इस पर शरद पवार और उद्धव ठाकरे से बात करेंगे। Congress पार्टी के नेता बोलने लगे, कहा तीस से चालीस सीटें ऐसी है जहाँ पर बातचीत अभी संपन्न नहीं हो पाई है और इसीलिए बंटवारे का ऐलान नहीं किया गया। साथ साथ दोस्तों, भारतीय जनता पार्टी के लोग सोशल मीडिया पर दावा कर रहे थे कि भीम और मीम का नारा देने वाले चंद्रशेखर आज़ाद के साथ दिल्ली के अंदर मुस्लिम समाज के लोगों ने अभद्रता की है। मिस्टर सिन्हा जो भारतीय जनता पार्टी के एजेंट के तौर पर काम करते हैं, वो दावा कर रहे हैं कि ये चंद्रशेखर आज़ाद को असली चेहरा दिखाया गया है मुस्लिमों के द्वारा और विरोध किया गया है। इसी तरीके से भारतीय जनता पार्टी के और भी सहयोगी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से कई बातें कही गई है। चंद्रशेखर रावण गो बैक के नारे लगे हैं। दलित लीडर को इस तरीके से ह्यूमिलेट किया जा रहा है मुस्लिमों के द्वारा। जंतर मंतर पर यह बातें कही जा रही है। भीम मीम एकता, ये जोक है, इस तरीके की बातें की गई दोस्तों। लेकिन जब अगले दिन इस पूरे मामले पर जाँच पड़ताल शुरू की गई तो जो होना था वही हुआ है दोस्तों। आपको बता दें कि हाजी शकील सैफी नाम का ये व्यक्ति है जिसने भीम आर्मी के चीफ के साथ बदतमीजी की है और गो बैक के नारे लगवाए हैं। अब पता चला है कि यह भारतीय जनता पार्टी का नेता है और कई जगह बैनर पोस्टर लगाता है कि फिर आ रहे हैं हम, यानी योगी आदित्यनाथ की तारीफ करते हुए बातें कही जा रही है। उत्तर प्रदेश में BJP की सरकार बनने पर बधाइयां देने वाला व्यक्ति है। दोस्तों आपको बता दें कि हाजी शकील सैफी नाम का व्यक्ति chairman India Saifi front Bhim army के चीफ के साथ इस तरीके का बर्ताव कर रहे थे। आपकी क्या राय है दोस्तों, लिखकर जरूर बताएगा। दक्षिणपंथी संगठन से जुड़े हुए व्यक्ति अगर ऐसी हरकतें कर रहे हैं तो किसी को आश्चर्य नहीं होना चाहिए, लेकिन मुस्लिमों को बदनाम करने के लिए जो बातें कही गई थी वो सौ परसेंट गलत निकल रही है। साथ साथ Congress पार्टी महासचिव Priyanka Gandhi ने तेईस अक्टूबर को वायनाड के संसदीय सीट पर होने वाले उपचुनाव के लिए नामांकन दाखिल करने का फैसला लिया है। दोस्तों इस मौके पर पार्टी के संसदीय दल के प्रमुख सोनिया गांधी, Congress पार्टी के अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे, लोकसभा में नेता प्रतिपक्ष RAHUL gandhi और कई अन्य वरिष्ठ नेता मौजूद रहेंगे। वायनाड संसदीय सीट और सैंतालीस विधानसभा सीटों पर उपचुनाव तेरह नवंबर को झारखंड विधानसभा के पहले चरण के मतदान के साथ होगा। मतगणना तेईस नवंबर को होने वाला है। पार्टी सूत्रों के अनुसार वायनाड में नामांकन से पहले RAHUL gandhi, Priyanka Gandhi तेईस अक्टूबर को सुबह ग्यारह बजे रोड शो करेंगे। रोड शो के बाद दोनों नेता कलेक्ट्रेट पहुंचकर नामांकन दाखिल करेंगे। Priyanka Gandhi के नामांकन दाखिल करने के मौके पर सोनिया गांधी, मल्लिकार्जुन खड़गे, RAHUL gandhi और कई वरिष्ठ नेता मौजूद रहेंगे। साथ साथ मल्लिकार्जुन खड़गे ने दावा किया कि भारतीय जनता पार्टी महाराष्ट्र के किसानों की सबसे बड़ी दुश्मन है। राज्य की जनता आगामी विधानसभा चुनाव में महापरिवर्तन करने को तैयार है। महाराष्ट्र की सबसे ज्यादा सीटें Congress पार्टी के खाते में जाएगी। दो सौ अट्ठासी विधानसभा सीटों में से Congress पार्टी ज्यादातर सीटें जीतेगी। Congress पार्टी के प्रमुख मल्लिकार्जुन खड़गे ने आगे लिखा कि बीस हजार किसानों ने आत्महत्या भाजपा के शासनकाल के दौरान किया है। खेती में धन आवंटन की भारी कटौती की गई। बीस हजार करोड़ रुपए के जल ग्रिड का वादा झूठा निकला। महाराष्ट्र को सूखा मुक्त करने का वादा जुमला निकला। अन्नदाता को मुआवजा देने से इंकार कर दिया गया, लेकिन बीमा कंपनियों पर आठ हजार करोड़ रुपए की बौछार की गई। जवाब भाजपा के लोगों को देना है। दोस्तों साथ साथ प्रधानमंत्री के शैक्षिक योग्यता को लेकर सवाल खड़ा करना अरविंद केजरीवाल के लिए भारी पड़ गया है। आपको बता दें कि प्रधानमंत्री modi के एजुकेशन को लेकर बयान दिया था पूर्व मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने। सुप्रीम कोर्ट से झटका लगा। गुजरात विश्वविद्यालय द्वारा दायर आपराधिक मानहानि की कार्रवाई पर रोक लगाने की गुहार लगाने वाली याचिका को खारिज कर दिया गया है। यानी अरविंद केजरीवाल के खिलाफ यह मामला चलता रहेगा। आपको बता दें कि जस्टिस ऋषिकेश रॉय और जस्टिस एस वी एन भट्टी की पीठ ने कहा कि हम ऐसे ही समान टिप्पणी के संबंध में आप नेता संजय सिंह के इसी तरीके की याचिका भी खारिज कर चुके हैं। केजरीवाल ने निचली अदालत से जारी हुए समन को चुनौती देते हुए मामले की सुनवाई पर रोक लगाने की गुहार लगाई थी। अब देखते हैं आगे क्या कार्रवाई की जाती है। साथ साथ दोस्तों भारतीय जनता पार्टी के लिए बुरी खबर सामने आई है। कर्नाटका के चन्नपटना में विधानसभा के उपचुनाव होने वाले हैं। यहाँ पर भारतीय जनता पार्टी के नेता सीपी योगेश्वर ने ऐलान किया है कि वो इंडिपेंडेंट तौर पर चुनावी मैदान में उतरेंगे और भारतीय जनता पार्टी के कैंडिडेट का विरोध करेंगे। साथ साथ Akhilesh yadav एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। इस दौरान उनसे तेज प्रताप यादव के नामांकन को लेकर सवाल पूछा गया। उन्होंने सारे जवाब दिए और बताया कि करहल सीट उनकी परिवार से जुड़ी हुई सीट है और यहाँ पर फिर से Samajwadi Party उपचुनाव में जीतेगी। इसके बाद ईवीएम को लेकर सवाल पूछा गया तो उन्होंने कहा कि ईवीएम के लेकर हमारी राय पहले से स्पष्ट है, हम जीते या हारे हमारी राय रहेगी कि ईवीएम की जगह बैलेट पेपर से इलेक्शन होना चाहिए। उन्होंने जर्मनी और डेवलप देशों का एग्जाम्पल देते हुए कहा कि जहां पर इसका आविष्कार हुआ है वहां तो ईवीएम को फॉलो किया नहीं जा रहा, तो फिर भारत के अंदर ऐसा क्यों किया जा रहा है। साथ साथ Congress पार्टी ने सेंट्रल इलेक्शन कमेटी की बैठक बीते दिन बुलाई थी दोस्तों, शाम को बैठक हुई है। महाराष्ट्र झारखंड के सारे नेता मौजूद रहे हैं और पार्टी ने कैंडिडेट के नाम पर मोहर लगा दी है, जल्द अनाउंसमेंट किया जा सकता है। साथ साथ मिथिलेश ठाकुर ने नामांकन दाखिल किया है। झारखंड मुक्ति मोर्चा के नेता ने, जो काफी करीबी है झारखंड मुक्ति मोर्चा के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के, उनके नामांकन के दौरान, मिथिलेश ठाकुर के नामांकन के दौरान भारी संख्या में लोगों का हुजूम देखने को मिला दोस्तों। पचास हजार से ज्यादा लोगों ने उनके समर्थन में रोड शो किया है। भारी संख्या में लोगों का हुजूम देखने को मिला। ऐसा लग रहा है कि अपनी सीट आराम से मिथिलेश ठाकुर जीत जाएंगे। हेमंत सोरेन सरकार में पेयजल और स्वच्छता और पर्यटन, कला, संस्कृति, खेलकूद, युवा कार्य विभाग मंत्री मिथिलेश ठाकुर के नामांकन में इस तरीके का जनसैलाब संकेत दे रहा है कि झारखंड मुक्ति मोर्चा के लिए राज्य में माहौल बन चुका है। दोस्तों आपकी जो भी राय हो लिखकर जरूर बताएगा। ज्यादा से ज्यादा वीडियो को अपने लोगों तक शेयर कीजिएगा। साथ साथ सीएम हेमंत सोरेन ने इलेक्शन कैंपेन की शुरुआत करने का फैसला लिया है। वह गढ़वा विधानसभा असेंबली सीट से चुनावी मैदान में प्रचार करने के लिए उतरने वाले हैं। आपको बता दें कि गढ़वा असेंबली सीट पर मिथिलेश कुमार ठाकुर की ओर से नामांकन दाखिल किया गया था, जिसमें पचास हजार के आसपास लोग आए थे और अब मिथिलेश कुमार ठाकुर फिर से मैदान में जो उतरे हुए हैं, पिछली बार जो जीत उनको मिली थी उसी जीत को रिपीट करना चाहते हैं। दोस्तों पिछली बार झारखंड मुक्ति मोर्चा के नेता मिथिलेश ठाकुर को एक लाख छह हजार वोट मिले थे और भारतीय जनता पार्टी के कैंडिडेट सत्येंद्र नाथ तिवारी को तिरासी हजार एक सौ उनसठ वोट मिले थे। बीएसपी के कैंडिडेट को दस हजार के आसपास वोट मिले थे और एआईटीसी यानी तृणमूल Congress के नेता को सात हजार वोट मिले थे। AIMIM के नेता को छह हजार के आसपास वोट मिले थे। यानी इस सीट पर मिथिलेश ठाकुर फिर से बड़े अंतर से चुनाव जीत सकते हैं और राज्य में मंत्री हैं, बड़े ओहदे पर हैं। लोगों को पता है कि अगर झारखंड मुक्ति मोर्चा की सरकार बनेगी तो बड़े पोस्ट पर जाएंगे, इसीलिए उनके जीतने की संभावनाएं बहुत ज्यादा है। भारतीय जनता पार्टी के लिए सबसे बड़ा सिरदर्द भी वही है, क्योंकि BJP के लोग उन्हें लेकर हमेशा निशाना साधते रहते हैं और कई बार ईडी ने उनके करीबी के घर पर छापे भी मारी है। दोस्तों आप लोग की जो भी राय हो लिखकर जरूर बताएगा। हमारे साथ लगातार जुड़े दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद। देख रहे थे आपका चैनल। जय हिंद, जय भारत। ज्यादा से ज्यादा वीडियो को शेयर कीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।